हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम इस वीडियो में जानेंगे झारखंड मध्यमा परीक्षा के बारे में कि आपका परीक्षा कब से शेड्यूल कराए जाएंगे, आपका एग्ज़ाम कब लिया जाएगा। तो ये सारी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। जैसे कि हम आपको बताते आ रहे हैं कि हमने मेल भी किए थे झारखंड बोर्ड में, जिसे हम jac के नाम से भी जानते हैं, तो उसके ऑफिशियल साइट पे हमने मेल भी किए थे, तो उसी का जवाब आ गया है, रिप्लाई आ गया है। तो उसी के संबंधित हम आपको जानकारियाँ देने वाले हैं कि आपका एग्ज़ाम कब से शेड्यूल कराए जाएंगे और आपका एग्ज़ाम कब ले लिया जाएगा। तो इन सारी बातें को, इन सारी बातों को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो जो भी अभ्यर्थी इस बार झारखंड मध्यमा परीक्षा में अपीयर होने वाले हैं, एग्ज़ाम देने वाले हैं, उन सारे अभ्यर्थी के लिए खुशखबरी है कि आपका एग्ज़ाम अब बहुत जल्द ही ले लिया जाएगा और वही हम बताने वाले हैं आपको कि आपका एग्ज़ाम कब लिया जाएगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो यदि हम बात करें झारखंड मध्यमा परीक्षा की, तो वो आपको मार्च में शेड्यूल किया गया था कि एग्ज़ाम ले लिया जाएगा, लेकिन अभी तक एग्ज़ाम आपका नहीं लिया गया। बहुत डिले देखने को मिल रहे हैं। जबकि हम बिहार मध्यमा परीक्षा की बात करें तो उनका रिजल्ट भी जारी प्रकाशित कर दिया गया है। उनका एग्ज़ाम चार अप्रैल को ही लिया गया था और रिजल्ट बीस मई को दे दिया गया था। भले ही इसके रिजल्ट में एक डेढ़ महीना का डिले देखने को मिले, लेकिन इनका सारा चीज़ क्लियर हो गया है। उनमें चैलेंज का भी प्रक्रिया चल ही रहा है, जो कि हम आपको बता रहे हैं। लेकिन अभी तक आपका एग्ज़ाम नहीं लिया गया है, क्योंकि अब आपका जून भी आ गया, फिर भी आपका एग्ज़ाम नहीं लिया गया। तो आपका जो एग्ज़ाम है, जैसे कि हमने मेल किए थे आपके बोर्ड में, तो उसके अनुसार यदि हम देखा जाए तो आपका एग्ज़ाम इस महीना के लास्ट तक आपका भी एग्ज़ाम ले लिया जाएगा, क्योंकि आपका एग्ज़ाम तो मात्र चार दिन चलने वाला है। चार डे में ही एग्ज़ाम समाप्त हो जाएगा, शेड्यूल कराया जाएगा। उससे एग्ज़ाम से पाँच दिन पहले एडमिट कार्ड दिया जाता है। इसमें संस्कृत बोर्ड में ऐसा ही होते हैं कि आपके पाँच दिन, आपको एग्ज़ाम से पाँच दिन पहले ही एडमिट कार्ड मिलेगा और पाँच दिन पहले से वितरण होना स्टार्ट हो जाता है। आप ले लीजिए, क्योंकि इसका सेंटर बहुत ज़्यादा दूर दिया नहीं जाता है। स्कूल से, आपके स्कूल से दस पंद्रह बीस किलोमीटर के अंदर में ही आपका सेंटर होता है, इसलिए बहुत पहले एडमिट कार्ड भी नहीं दिया जाता है। चार या पाँच डे पहले ही आपका एडमिट कार्ड दे दिया जाता है। और जैसे ही एडमिट कार्ड का कोई भी जानकारियाँ मुझे पता चलेगी कि आपका एडमिट कार्ड मिल रहा है, तो हम आपको सबसे पहले बताएंगे। और आपका जो एग्ज़ाम है वो हम आपको बता ही रहे हैं कि इस महीना के लास्ट या जुलाई के फर्स्ट वीक, इस महीना ज़्यादा चांस है कि आपको इसी महीना में ले लिया जाएगा। तो आप निश्चिंत रहिए और बेफिक्र हो के आप अपना तैयारी करिए। हमें पता है कि तैयारी करने में थोड़ी सी परेशानियाँ हो रही होंगी, क्योंकि जब एग्ज़ाम का डेट बढ़ने लगता है तो थोड़ा सा मन विचलित होने लगता है कि क्या यार एक ही चीज़ को कितने बार पढ़ते रहे। लेकिन रिवाइज नहीं करिएगा तो मतलब आपको बता देते हैं डाटा बिहार बोर्ड का। बिहार बोर्ड में पंद्रह हज़ार स्टूडेंट अपीयर हुए, लेकिन उसमें मात्र दो हज़ार स्टूडेंट, दो हज़ार ग्यारह स्टूडेंट को ही फर्स्ट डिवीज़न मिला है। आप लोग यदि मेरा बिहार बोर्ड वाला यदि देखते होंगे वीडियो तो उसमें हमने बताया है कि मात्र दो हज़ार स्टूडेंट को ही फर्स्ट मिला है। तो आप समझ सकते हैं कि कैसे मतलब रिजल्ट दे रहा है। तो इस ढंग से आपको अपना तैयारी करना है। बिहार बोर्ड वाले तैयारी करना है, आपका एग्ज़ाम तो ऐसा नहीं है कि नहीं लिया जाएगा, आपका एग्ज़ाम तो लेना तय है, आपका एग्ज़ाम तो लिया ही जाएगा। तो थोड़ा सा लेट हो रहे हैं, लेकिन बिहार के बच्चे उसमें चूक हो गया, तो ऐसा गलती आप भी न करें, अच्छे तरीके से तैयारी करें ताकि आप मैक्सिमम स्टूडेंट को फर्स्ट डिवीज़न आए। क्योंकि बिहार के बच्चे, बिहार के जो भी संस्कृत बोर्ड के अभ्यर्थी थे उन्हें बहुत कम नंबर आया है। मतलब मैक्सिमम स्टूडेंट को छः अड़सठ सौ स्टूडेंट सेकेंड आए हैं, मात्र दो हज़ार स्टूडेंट को फर्स्ट आया है और दो हज़ार छब्बीस स्टूडेंट, छब्बीस सौ चौवालीस स्टूडेंट को थर्ड आया है और छब्बीस सौ अट्ठासी स्टूडेंट, छब्बीस सौ अट्ठासी स्टूडेंट फेल हो गए हैं। ग्यारह हज़ार एपियर हुए थे, इसमें से छब्बीस सौ अट्ठासी स्टूडेंट फेल हो गए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि पंद्रह हज़ार फॉर्म फिल हुआ था, जिसमें ग्यारह हज़ार एपियर हुए थे, उसमें मात्र दो हज़ार स्टूडेंट को ही फर्स्ट आया था। तो ऐसी गलतियाँ आप न करें, आप अपने तैयारी के अच्छे तरीके से बनाए रखें, क्योंकि आपका सारा कुछ हुआ है, आपका एडमिशन भी होंगे ट्वेल्थ में, एलेवेंथ में, तो आपका एग्ज़ाम तो लिया ही जाएगा। इसके लिए व्यर्थ चिंता न करें, आप अपने तैयारी पर ध्यान दीजिए। आपका तैयारी जितना अच्छा रहेगा आपका मार्क उतना ही अच्छा आएगा, क्योंकि मध्यमा एग्ज़ाम वही देते हैं जिसे अच्छे नंबर की, अच्छे मार्क की ज़रूरतें होती है। तो इसलिए आप अपने तैयारी को अच्छा से बनाए रखें ताकि आपको एग्ज़ाम में कोई भी ऐसी मतलब सवाल ना हो कि ना आता हो, और आप कॉपी अच्छे से भर के आए, पूरा कॉपी भरे ताकि आपको नंबर मिले। यदि इन सारे एग्ज़ाम में, ये सब जो एग्ज़ाम होते हैं वो ओपन ओपन बोर्ड माना जाता है। इन सारे एग्ज़ाम में आपको कॉपी खाली नहीं छोड़ना है, कभी भी पेज को खाली नहीं छोड़ना है। जो भी क्वेश्चन आपको आता है उसे जैसे तैसे करके पूरा लिखना है। अपना थोड़ा सा भी दिमाग लगाइएगा तो आपका पूरा क्वेश्चन लिखा जाएगा, लेकिन कॉपी को पूरी तरह से फिल करना ही करना पड़ेगा। जब तक आप कॉपी फिल नहीं करिएगा तब तक आपको मतलब नहीं हो सकता है कि आप अच्छे नंबर ला सकते हैं। अगर आप अच्छे तरीके से लिखे हैं, अच्छे कॉपी भरे हैं, फिल किए हैं तो आपको अच्छा नंबर भी आएगा और आप अच्छा कर सकते हैं। अच्छा नंबर आएगा तो मन भी अच्छा लगेगा, अच्छे कॉलेज में एलेवेंथ में एडमिशन भी हो पाएगा। तो इसलिए आप अच्छे तरीके से तैयारी करें और कोई भी प्रॉब्लम हो कोई सब्जेक्ट में तो आप बोलिए, हम वो सब्जेक्ट आपको ज़रूर कवर करवाएंगे। तो चलिए मिलते हैं आगे वाले वीडियो में। अभी तक के लिए इतना ही। इससे ज़्यादा कोई भी हमें जानकारी मिलते हैं तो आपके साथ हम शेयर ज़रूर करेंगे। Thank you.